अगर आप गहराई से देखो तो हिंदू लोग एक्चुअली में मूर्तियों की पूजा नहीं करते हैं, बल्कि भगवान की पूजा करते हैं मूर्ति के थ्रू। ये वैसा ही हो गया जैसे कि आप अपने फादर को याद करते हो उनकी फोटो देखकर। फोटो के जरिए आप अपने पिता को याद कर रहे हो और उनको प्यार जता रहे हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप एक्चुअल पिता को भूलकर सिर्फ इस फिजिकल फोटो को ही प्यार जताने लग जाओ और याद करने लग जाओ। सिमिलरली हर हिंदू जानता है कि यहां पर मूर्ति के जरिए भगवान की पूजा करी जा रही है, एक्चुअली में उस फिजिकल मूर्ति की पूजा नहीं करी जा रही है। इस चीज का एक अच्छा जवाब आचार्य प्रशांत जी ने दिया था जब मैंने उनके साथ बात करी थी।
मूर्ति जो है वो एक सफल प्रयोग रहा है। मूर्ति अमूर्त तक जाने का एक अच्छा साधन रही है। और जब मूर्ति पूजा की जाती है तो उसमें कभी नहीं कह दिया जाता कि मूर्ति सत्य है। उसमें यही कहा जाता है कि मूर्ति के माध्यम से मैं सत्य में प्रवेश करूंगा, साकार के माध्यम से मैं निराकार में प्रवेश करूंगा।
ये जो आ, एक तरह का हिंदुओं में आ, एक मिसकंसेप्शन है, इसको क्लियर करना बहुत जरूरी है। ये जो कहा ना, आप अपने बाप की तस्वीर देखकर बाप को याद करते हैं, हम मूर्ति देखकर खुदा को याद करते हैं। <clears throat> मैं एक सवाल करता हूं, अगर एक आदमी अपने बाप की तस्वीर की जगह गधे की तस्वीर देखकर बाप को याद करे तो क्या यह बाप की तौहीन नहीं है? यकीनन बाप की तौहीन है, क्योंकि बाप की जो तस्वीर है, जैसी तस्वीर है उसी को तो देखना चाहिए ना। आपने बाप को देखा और आपने उसकी तस्वीर बना दी, आपने बाप को देखा, आपने फोन से उसका फोटो ले लिया, बाप के मरने के बाद आप उसको फोटो को देखकर बाप को याद करते हैं, समझ में आता है क्योंकि तस्वीर उसी की है। लेकिन अगर आप गधे की तस्वीर देखकर बाप को याद करने लगे तो आप खुद तौहीन महसूस करेंगे कि आप अपने बाप की तौहीन कर रहे हैं। जिसकी कोई तस्वीर नहीं हो सकती उसकी तस्वीर बनाना उसकी तौहीन नहीं तो और क्या है। एक और मिसाल ले लीजिए, जगह जगह जो सरकारी दफातर हैं मसलन, वहां पर मोदी जी की तस्वीर लगी हुई है जो कि मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं। आप उनकी तस्वीर हटाकर राहुल गांधी की तस्वीर लगा दें तो क्या ये हुकूमत की खिलाफ वर्जी और मोदी की शान में गुस्ताखी नहीं होगी? जितने मोदी भक्त होंगे वो कहेंगे कि भाई ठीक है, राहुल ने भी दाढ़ी रखी हुई है, मोदी ने भी दाढ़ी रखी हुई है, इसका मतलब ये नहीं राहुल गांधी को की तस्वीर मोदी की जगह लगा दी जाए। मोदी की तस्वीर मोदी की तस्वीर है, राहुल गांधी की तस्वीर राहुल गांधी की तस्वीर है। एक आप एक इंसान की तस्वीर दूसरे इंसान की नहीं बना सकते। तो जिसकी कोई तस्वीर हो ही नहीं सकती, जिसका कोई शेप नहीं, कोई फॉर्म नहीं, उसकी तस्वीर बनाने का क्या मतलब? और ये तो फिर खुदा है। बहुत सी चीजें और तसव्वुरात ऐसे हैं कि जिनकी आप सुबह कयामत तक तस्वीर नहीं बना सकते। कोई आदमी बुजदिली और बहादुरी की तस्वीर बनाकर दिखाए, हाँ बुजदिल और बहादुर की तस्वीर बना सकते हैं आप, क्योंकि बुजदिल इंसान होता है, बहादुर इंसान होता है, लेकिन बुजदिली और बहादुरी एक कॉन्सेप्ट है, आप उस कॉन्सेप्ट की तस्वीर बना दें और ऐसी तस्वीर बना दें कि सारी दुनिया उसको तस्लीम कर ले कि हाँ यही बुजदिली की तस्वीर है, हाँ यही बहादुरी की तस्वीर है। तो जो चीजें इंसान से मुताल्लिक हैं, जो उसकी सिफत और उसकी खुसूसियात, हम अगर उसकी तस्वीर नहीं बना सकते तो खुदा के जिसने कभी अपनी तस्वीर दुनिया को नहीं दिखाई, खुदा के जिसकी कोई तस्वीर नहीं है, जिसका कोई शेप नहीं है, जिसका फॉर्म नहीं है, उसकी तस्वीर इंसान अगर बनाए तो क्या यह खुदा की शान में गुस्ताखी नहीं होगी?
अच्छा, अब Dhruv Rathee अपनी इस बात को जस्टिफाई करने के लिए साथ में ये भी कहते हैं, देखिए उनके कमेंट में, some Muslims saying that how can there be idol of God when he has no body. कुछ मुसलमान ये कह रहे हैं कि खुदा की तस्वीर कैसे हो सकती है, उसका मुजस्समा कैसे हो सकता है जबकि खुदा का कोई जिस्म नहीं है। Well, Hadith al-Bukhari and Muslim quote Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is saying, if any one of you fighting with his brother, he should avoid his face, for indeed Allah created Adam in his image. एक तो हवाला इन्होंने ये दिया, दूसरा हवाला ये दिया कुरान 38:75, God Allah says, O Iblis, what prevented you from prostrating yourself before him, meaning Adam, whom I created with my two hands, did you become too proud or have you always been arrogant? यहां इन्होंने एक हदीस और एक आयत का हवाला दिया है। सबसे पहले आयत ही को ले लेते हैं। आयत में कि I created him, I created Adam with my two hands, इससे वो ये साबित करना चाह रहे हैं कि खुदा के हाथ हैं, जब हाथ हैं तो फिर बॉडी है। तो ये जो आयत है इसके ताल्लुक से आ, इसकी वजाहत करना जरूरी है। ये आपके सामने जो स्क्रीनशॉट है इस वक्त, ये तफसीर कुर्तुबी का है और बड़ी क्लासिकल तफसीर है, उसमें इस आयत के माना बयान किए गए हैं। <clears throat> लेकिन जो चीज अहम है वो मैं आपको आखिर में बताऊंगा। तो इमाम कुर्तुबी ये कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला, यहां से देख सकते हैं, फ़ख़ातब अन्नास बिमा यअरिफूनहु फ़ी तआमुलिहिम, अल्लाह ताला लोगों से उस अंदाज में बात करता है जिस अंदाज को वो जानते और समझते हैं। अब मसलन आप अगर सी प्लस लैंग्वेज में लोगों से बात करने लगे, या मसलन पाइथन लैंग्वेज में आप लोगों से बात करने लगे जिसको सिर्फ IT specialist समझते हैं, मैं नहीं समझता, एक आम आदमी नहीं समझता, तो हमें तो कुछ भी पल्ले नहीं पड़ेगा कि क्या बात हो रही है। लेकिन अगर हमसे बात हमारे अंदाज में हो, फिर लैंग्वेज कोई भी हो, हम तर्जुमा करके भी समझ सकते हैं, तभी तो बात समझ में आएगी। आगे कहते हैं इमाम कुर्तुबी, फ़इन्नर रईस मिनल मख़लूक़ीन ला युबाशिरु शैअन बियदिही इल्ला अला सबीलिल इज़ामी वत्तकर्रुम, कि जो सबसे बड़ा इंसान होता है, जो सबसे बड़ी मखलूक है, मखलूक की बात हो रही है, अगर वो कोई काम अपने हाथ से करे तो उसके हाथ, अपने हाथ से करने का मतलब ये कि उसने उस चीज को अहमियत दी, इज्जत दी। मसलन आप ये कहें बादशाह सलामत ने अपने हाथ से खाना खिलाया, तो हाथ से खाना खिलाने का क्या मतलब है कि सामने वाले को इतनी इज्जत दी और उसका इतना एहतराम किया कि अपने हाथ से खाना खिलाया। इसमें एहतराम और इज्जत का पहलू शामिल है। तो इसी माना में यद यानी हाथ का लफ्ज कुरान करीम में आया है। फ़ज़कर अल यद हुना बिमाना हादा, कि आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को चूंकि अशरफुल मखलूक़ात का जद्द अमजद बनाया है, इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया, इसलिए लफ्ज़ यद का जिक्र कुरान करीम में है कि आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मैंने अपने हाथ से बनाया, यानी इतने एहतराम और उनको दिया और उतनी इज्जत दी और तुम उनकी आ, तुम उनके सामने नहीं झुक रहे हो। ये आयत का मतलब है। आगे मुजाहिद कहते हैं, मुजाहिद बहुत मशहूर मुफस्सिर और ताबिई हैं, वो ये कहते हैं अल यदु हाहुना बिमाना तअक्कुद वस्सिला, कि यद का यानी हाथ के जो माना इस आयत में है वो एम्फसाइज के लिए है, इसके माना यह है कि मैंने ही बनाया, लिमा खलक़तु अना, मैंने ही आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, किसी और ने नहीं बनाया। जब मैंने ही बनाया तो ऐ शैतान तेरी हिम्मत कैसे हुई कि तू एरोगेंस और तकब्बुर इख्तियार करे। आगे अगली लाइन में लिखा हुआ है, वकील अत-तशबीह फिल यदि फी खल्क़िल्लाहि तआला दलीलुन अला अन्नहु लैसा बिमाना अन-निअमति वल कुव्वति वल कुदरा व इन्नमा हुमा सिफ़तानि मिन सिफ़ाति ज़ात सिफ़ाति ज़ातिही तआला। ये एक और अप्रोच है जो अहले सुन्नत वल जमात में है, वो ये कि यद के माना यहाँ पर नेमत या कुदरत के नहीं है, बल्कि यद एक सिफत है खुदा की, एक क्वालिटी है, और वो क्वालिटी कैसी है, उसकी हकीकत क्या है, ये दुनिया को नहीं मालूम। एक और ओपिनियन, वकील अराद बिल यदि अल कुदरा, यद से मुराद यहां पर कुदरत है, यानी खुदा ये कह रहा है मैंने अपनी कुदरत से बनाया। कहा जाता है अरबी जबान में यह कहावत है, माली बिहाज़ल अम्र यदुन, मुझे इस काम के करने पर कोई कुदरत नहीं है। यदुन का लफ्ज, हाथ का लफ्ज अरबी कहावत में इस्तेमाल हुआ। एक और शेर का एक टुकड़ा है जो इमाम कुर्तुबी पेश कर रहे हैं, वो कह रहे हैं वमाली बिल हम्ल सकील यदानी, इस बोझ को उठाने के मेरे पास हाथ नहीं है। एक आदमी जिसके हाथ हैं वो ये कह रहा है कि मेरे पास हाथ नहीं है, यानी मेरे पास इस बोझ को उठाने की कुदरत नहीं है। शायर ये कहता है कि तहम्मलतु, आखिरी लाइन, तहम्मलतु मिन अफरा मा लैसा ली बिही वला लिल जिबाल रासियाति यदानी, कि मैंने अफरा, अपनी महबूबा के ताल्लुक से कह रहा है कि मैंने अफरा के लिए ऐसे ऐसे बोझ बर्दाश्त किए कि जो मेरी कुदरत बल्कि पहाड़ों की कुदरत के बाहर थे। वमा लिल जिबाल रासियाति यदानी, यदान का लफ्ज यानी हाथों का लफ्ज पहाड़ों के लिए इस्तेमाल हुआ। तो ये अरबी ज़बान में कॉमन है। इसी इसी एतबार से कुरान करीम के अंदर भी यद का लफ्ज अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए इस्तेमाल हुआ है। इसी तरीके से सूरत का लफ्ज सिफत के लिए इस्तेमाल होता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला, हदीस में जो आया कि आदम को अल्लाह ने अपनी सूरत पर पैदा किया, यानी अल्लाह ने अपनी सिफत के ऊपर पैदा किया। जो सिफात हमारे अंदर नोबल सिफात हैं वो कहां से आई? वो खुदा के पास से आई हैं। तो इससे हरगिज ये साबित नहीं होता कि खुदा की बॉडी है। और ये जो मैंने आपको कुर्तुबी की बात बताई और मैंने कहा आखिर में मैं एक बताने बात बताने वाला हूं अहम, वो ये है कि आप देखें इतने सारे तीन चार अकवाल मैंने जिक्र किए, लेकिन इनमें से कोई एक भी ऐसा नहीं है जो ये कह रहा हो कि हाँ जी खुदा की बॉडी है। तो मुसलमान इस बात पर मुत्तफिक हैं, उलमा इस बात पर मुत्तफिक हैं, जो हदीस को आपसे ज्यादा समझते हैं, जो कुरान को आपसे ज्यादा समझते हैं कि खुदा की बॉडी और जिस्म नहीं हो सकता, क्योंकि खुदा खुद ही इस चीज का ऐलान कर रहा है। क्या ऐलान कर रहा है कि लैसा कमिस्लिही शै, उस जैसी कोई चीज है ही नहीं। तो आप जैसे ही बॉडी का कोई भी तसव्वुर करेंगे तो इसका मतलब ये कि आपने खुदा को मखलूक जैसा समझ लिया, जबकि खुदा मखलूक जैसा नहीं है। तो जब खुदा खुद ही कह रहा है कि उसकी कोई मूरत नहीं, उसकी कोई तस्वीर नहीं, उस जैसा कुछ नहीं, और आप इस बात पर तुले हुए हैं कि नहीं खुदा के हाथ भी है, उसका जिस्म भी है, उसकी सूरत भी है, उसकी मूरत भी है, ये चीज तो फिर इस्लाम के खिलाफ है। इसी को मिसरिप्रेजेंटेशन कहा जाता है।